पुखिया भुपेश बगेल के शास्के निवास पर आज से जन चौपाल का आयोजन हुआ इस दोरान सीम ने आने वाले लोगों की समस्याएं सुनी जन चौपाल में पहुचने वालों को सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कर एक नंबर दिया गया उस नंबर के आधार पर लोगों को प्रवेश हुआ सीम बगेल के जन चौपाल के दोरान मुखिय सचेफ सुनील कुजूर बीजेपी गियेम अवस्ती सहित अन्य विभागों के आला अधिकारी भी मौजूद रहे बाद प्रेम हाउस में इस प्रकार के नई सरकार बने बाद पहला आयोज़ा है और इसमें हजारों लोग आए हैं अब लोगों से भेट मुलाकात होगी समस्याओं के बारे में जानकारी भी होगी बरसाथ भी शुरू होगया, सावन का महिना लग गया है लोग खेते किसानी में भी लगे हैं, अबेज भर के लोगों से मुलाकात करके जानकारी हम लोग लएगे मुख्यमंतरी भुपेश बगेल का कारिकम जन चौपाल भेट मुलाकात शुरू हो चुका है लोग उन से मिल रहे हैं, आवेदनों का निराकरण हो रहा है सेक्यूरिटी टाइट है बहुत ज्यादा, क्योंकि कोई ऐसी घटना नहों जो अपरी हो लिहाजा सेक्यूरिटी मुस्तायद है और सेक्यूरिटी वाले एक-एक करके सभी आवेदकों को भेज रहे हैं और सभी आवेदक जा जाके अपने जो अपना जो आवेदन है वो दे रहे हैं और संबंदित विभाग को ट्रांसपर किया जा रहा है मैं तो कुर चीज़ यह है कि एक software डेवल्प किया गया है इसी चौपाल के लिए जिसमें तमाम लोगों से जो आवेदन लिये जा रहे हैं उसकी live status लगातार उनको जानने को मिलेगी आप क्या आवेदन ले करते हैं बिधाल सभाब ठाना दो रहना ठीक से कार्वएदन किया जा रहे है अचा आपने कुछ शिकायद की थी एक साल हो गया है क्या उमीद अब मुख्यमंति जी से उमीद लगा क्या है सड्डू जीरम घाटिश का मंदित है योगितन साथ सर्विस के लिए हम लोग आवेदन दिये थे मुख्यमंति ने स्वेम दिलवाया का दमान को आप बहर जी स्वेम बन गये मुख्यमंति तो पुना आवेदन देने आया हो कुछ महिलाएं भी हैं महिलाओं से बात्चीद करते हैं आप लोग क्या आवेदन लेके पहुंचे तो पन्रव दिन कता तब समय लगा तार दोड रही हूं लेकिन कोई शुनाई नहीं हो रही है इसलिए स्वेम के पास पहुंचे हैं उमीद के साथ क्या नहीं है तो तुमाम लोग पहुंच रहे हैं अपनी इतनी समस्याओं को लेकर के कोई विकास के कामों को लेकर के पहुंच रहा है कोई लगती के समस्याओं को लेकर के पहुंच रहा है और ये कारिकम लगातार मुख्यमंतरी भूपिश वगेल का चलेग तो ये देखना दिल्चस्प होगा कि आने वाले समय में क्या कुछ होता है कैमरा में अकले इसके साथ राइपूर से रुपेश कुपता बुर्हानपॉल में तेज बारिश